Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे फिजिक्स का 50 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। जैसा कि आप लोग को पता है फ्रेंड्स कि बिहार पुलिस फायरमैन का नया syllabus आया है, तो उसी जो नया syllabus आया फ्रेंड्स उसी के अनुसार मैं आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। तभी मैं आपका भौतिक विज्ञान चला रहा हूँ फ्रेंड्स, तो इसमें आपको विद्युत धारा और विद्युत चुंबक से इसके पहले एक वीडियो प्रोवाइड किया था और ये दूसरा वीडियो है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मेरे ख्याल से दो से तीन वीडियो में आपका जो syllabus में दिया हुआ है फिजिक्स में पढ़ना वो कंप्लीट हो जाएगा। उसी तरह से फ्रेंड्स आपका बायोलॉजी का, रसायन विज्ञान का, geography, pol science, Indian polity सभी का मैं एग्जाम तक कवर करा दूंगा फ्रेंड्स। साथ साथ में साइड से आपको प्रैक्टिस सेट भी बिहार पुलिस फायरमैन का मैं करवा रहा हूं और वेबसाइट पे भी आपका उसका पीडीएफ उपलब्ध करा रहा हूं फ्रेंड्स। तो सभी तरह से पढ़ें, तैयारी एग्जाम तक अच्छी हो जाएगी। अभी थोड़ा डेट बढ़ गया है फ्रेंड्स, तो कह नहीं सकते अगस्त या सितंबर में एग्जाम हो सकता है, तब तक को पास तब तक आपके पास पर्याप्त समय है तो पढ़ाई करते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स आज पचास महत्वपूर्ण देख लेते हैं क्वेश्चन जो भौतिक विज्ञान से है, बिल्कुल टू द पॉइंट है, syllabus के अनुसार है फ्रेंड्स। गेस करते चलिएगा। और रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो पहला सवाल आपका रहा फ्रेंड्स कि फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता क्या होती है। देखिए घर में, घरों में जो फ्यूज लगी होती है फ्रेंड्स, तो उसमें जो तार होती है उसकी विशेषता क्या होती है, उसका गुण क्या होता है, एक तरह से कह सकते हैं। तो गेस कीजिए पहला का करेक्ट आंसर क्या होगा। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उच्च प्रतिरोधक शक्ति होता है, ठीक है, निम्न गलनांक होता है, तभी तो जल्दी से गल जाएगा फ्रेंड्स। जब उच्च धारा या खराब करंट पास होगा तो क्या वो फ्यूज उड़ जाएगा, ताकि हमारे घर में लगे उपकरण क्या सभी सुरक्षित रहेंगे। तो ये अभी जो मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स आपका विद्युत धारा और आपका विद्युत चुंबक चुंबक से, ठीक है। तो पहला का correct answer option number D हो गया। सवाल नंबर दो को देखिए, सवाल नंबर दो है कि ट्रांसफर पर ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं, यानी ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं, यानी ट्रांसफार्मर का क्या कार्य है एक तरह से कह सकते हैं। तो दो नंबर सवाल का क्या होता है, ये क्या करता है, एसी यानी अल्टरनेटिव करंट को क्या करता है, कम करता है या बेसी करता है, यानी उपचयन या अपचयन करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट करेक्ट आंसर होगा। ट्रांसफार्मर है जो प्रयुक्त होते हैं एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। दो का डी हो गया। गेस करिए चलेगा इसी तरह से तीन नंबर सवाल को देखिए। तीन नंबर सवाल है प्रत्यावर्ती धारा किसके लिए उपयुक्त नहीं है। देखिए एक एसी करंट है फ्रेंड्स, एक डीसी करंट है, ठीक है। तो दोनों का हिंदी अंग्रेजी दोनों याद रखिए। अल्टरनेटिव हो गया प्रत्यावर्ती धारा, डीसी हो गया दिष्ट धारा, डायरेक्ट करंट हो गया। तो कह रहा है कि प्रत्यानी एसी करंट किसके लिए उपयुक्त नहीं है, तो किसके लिए उपयुक्त नहीं है, तीन नंबर सवाल का गेस करिए। तो देखिए स्टोरेज बैटरी को चार्ज करने हेतु इसका उपयोग नहीं किया जा सकता फ्रेंड्स, उसमें डीसी करंट से चार्ज होता है ना। तो तीन का correct answer option number C होगा। प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी धारा किसके लिए उपयुक्त नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सवाल नंबर चार को देखिए। सवाल नंबर चार आपका स्टोरेज बैटरी में किस तत्व का उपयोग होता है। देखिए इसमें कंफ्यूज नहीं हो जाएगा, एक तत्व पूछता है फ्रेंड्स, एक धातु पूछता है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। जो स्टोरेज बैटरी होता है तो तत्व पूछे तो सीसा हो जाएगा, ठीक है। चार का right answer option number A हो जाएगा। और देखिए उसी से संबंधित आपका अगला प्रश्न है कि स्टोरेज बैटरी में इस्तेमाल की जाने वाली धातु कौन है। तो जब तत्व पूछेगा तो सीसा हो गया फ्रेंड्स, और धातु पूछेगा तो क्या हो जाएगा, पाँच का सी हो जाएगा, यानी जस्ता हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर छठा, ये सभी syllabus में आपको वहाँ पढ़ना है फ्रेंड्स, आपका बिहार पुलिस फायरमैन का, और उसी syllabus के अनुसार ही मैं आपको कोर्स कंप्लीट करवा रहा हूँ फ्रेंड्स। छह नंबर सवाल को देखिए, एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है किसके कारण से होता है। एक जो धातु का तार होता है तो उसमें जो विद्युत प्रवाहित होता है किसके कारण होता है, किसके जो इलेक्ट्रॉन के कारण, प्रोटॉन या आयन के कारण, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए याद रखिएगा, कोई भी धातु के तार में जो विद्युत प्रवाहित होता है वो इलेक्ट्रॉन के कारण ही होता है, कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन का ही प्रवाह होता है एक तरह से। छह का correct answer option number A है। चलिए सवाल नंबर सात को देखिए, शुष्क सेल में कार्बन की छड़ कार्य करती है, किसका, एनोड का या कैथोड का। कार्बन की छड़ करा तो एक ऐसा आपका कैथोड का कार्य करता है, ठीक है ना। शुष्क सेल में कार्बन की छड़ है जो कैथोड का काम करता है। सात का correct answer option number B हो जाएगा। आठ नंबर सवाल को देखिए, हाँ फ्रेंड्स सवाल नंबर आठ देखिए, कह रहा है कि यदि सौ वाट का एक बल्ब प्रतिदिन पाँच घंटे जलाया जाए तो तीस दिनों में पचास पैसे प्रति यूनिट की दर से कितना खर्च होगा। तो ऐसा सवाल पहले भी बताया फ्रेंड्स, इस टाइप का सवाल एक पूछा जाएगा तो याद रखिएगा। तो देखिए प्रति यूनिट पचास पैसे, तो कितना यूनिट जल निकल रहा है उसको यूनिट निकाल लेंगे, उसमें आपका अथी पचास पैसे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। तो देखिए एक फार्मूला होता है फ्रेंड्स, पी बराबर क्या होता है, डब्ल्यू बटा टी होता है, ठीक है। इसमें आपका पावर देखिए दिया हुआ है, समय भी आपका दिया हुआ है, तो वर्क निकल जाएगा, ठीक है। वर्क निकल जाएगा तो उसको हम यूनिट में कन्वर्ट कर देंगे। वर्क निकालते हैं फ्रेंड्स, तो वर्क बराबर क्या फार्मूला हो जाएगा, जब पी बराबर डब्ल्यू बटा टी होता है तो डब्ल्यू बराबर क्या होगा, पी गुने टी हो जाएगा। पावर कितना दिया हुआ है, हंड्रेड दिया हुआ है, ठीक है। और करा है तीस दिन और पाँच घंटे, ठीक है, करा है पाँच घंटे जलाया जाए तीस दिनों तक, तो कितना हो जाएगा, तीन पचे डेढ़ सौ, यानी पी तो सौ हो गया और समय कितना हो गया, पाँच घंटा एक दिन में और तीस दिन तक, पाँच या पंद्रह हो गया, यानी पंद्रह, तो कितना हो गया आपका, इतना घंटा हो गया। अब देखिए कितना डब्लू बराबर आ रहा है फ्रेंड्स, अगर जो इसमें हम हज़ार से भाग दे देंगे, ठीक है, हज़ार वाट से भाग देंगे तो क्या निकल जाएगा आपका, एक किलो वाट घंटा निकल जाएगा, ठीक है, एक किलो वाट घंटा निकल जाएगा। और एक किलो वाट घंटा बराबर क्या होता है, एक यूनिट होता है, सभी को पता है, इसी को एक यूनिट भी कह सकते हैं। तो काट दिए इसको, दो शून्य से दो शून्य कट गया फ्रेंड्स, ठीक है, और कितना हो गया ये, दो शून्य से दो शून्य कट गया और एक से एक कट गया, यानी पंद्रह आया। कितना यूनिट आया, पंद्रह यूनिट आया टोटल।
यानी पंद्रह या तो पंद्रह यूनिट टोटल खर्च होगा। अब सात पचास पैसे है तो कितना होगा, साढ़े सात रुपया। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, मेरे ख्याल से समझ गए क्या करना है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है क्या, पी दिया हुआ है, ठीक है, टी दिया हुआ है, टी बराबर यहाँ कितना दिया हुआ है पाँच और गुना कितना हुआ है तीस, इतना घंटा दिया हुआ है। तो हमको निकालना है क्या, यूनिट निकालना है, यानी कि वर्क निकालना है। और जो वर्क निकलेगा उसमें एक हज़ार से भाग से भाग दे दीजिएगा तो क्या यूनिट में आ जाएगा, उतना में पचास पैसे से मल्टीप्लाई करिएगा तो आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा साढ़े सात रुपया। सवाल नंबर नौ को देखें कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है, नौ नंबर सवाल का, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है जो किसकी इकाई गेस करिए, नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऊर्जा की इकाई है। सवाल नंबर दस को देखें कि एक दिष्ट धारा जनित्र कार्य करता है, एक दिष्ट धारा जनित्र कार्य करता है किसके सिद्धांत पे, दस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फैराडे के सिद्धांत पे। क्योंकि फ्रेंड्स जो डायनेमो का खोज किया था वो किसने किया था, तो आपको माइकल फैराडे ही किया था। तो एक दिष्ट धारा जनित्र होता है, जो जनरेटर होता है, वो किस पे काम करता है, तो फैराडे के सिद्धांत पे कार्य करता है। दस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है आपका कि विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है। ठीक है, अर्थ जो दिया जाता है किसके लिए दिया जाता है, विद्युत जो उपकरण होता है तो अर्थ इसलिए दिया जाता है, सुरक्षा के लिए दिया जाता है। ग्यारह का correct answer option number C हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बारह नंबर सवाल को देखिए, बारह नंबर सवाल आपका है, एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है, फ्यूज तार का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो बारह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, सर्किट में प्रवाहित होने वाले अधिक विद्युत धारा को रोकने के लिए ही आपका फ्यूज तार का प्रयोग किया जाता है। सवाल नंबर तेरह देखें कि सामान्यतः प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार बनाई जाती है। जी हाँ, जो फ्यूज का तार बना हुआ रहता है उसका पहला ही क्वेश्चन देखे थे फ्रेंड्स, क्या होता है, उसका उच्च प्रतिरोध और निम्न गलनांक होता है, उसका विशेषता होता है। जो फ्यूज लगाया जाता है उसका तार का विशेषता ही होता है ना कि प्रतिरोध उच्च हो और गलनांक निम्न हो। तो कह रहा है जो फ्यूज का तार बनाई जाती है वो किससे बनाई जाती है, तो तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टीन और लेड के से बनाया जाता है। ये मिश्र धातु होता है, टीन और लेड की मिश्र धातु से फ्यूज का तार बनाया जाता है। ठीक है, टीन और लेड, लेड के मतलब क्या, सीसा हो गया फिर, तो सीसा और टीन मिला करके बनाया जाता है जिसका गलनांक बहुत कम होता है। चौदह नंबर सवाल को देखिए कि बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से क्यों निकाल दी जाती है। सभी को पता है फ्रेंड्स कि बिजली का बल्ब है जो उससे हवा निकाल दी जाती है और उसमें गैस भरा जाता है, कौन सा सभी को पता है, अक्रिय गैस, निष्क्रिय गैस, जैसे आर्गन भरा जाता है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है, और तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा गेस करिए पहले चौदह का देख लिए होंगे फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए किया जाता है। उसका बिजली बल्ब का फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का, उसका गलनांक बहुत उच्च होता है। ठीक है, और उसमें अक्रिय गैस भरा जाता है, इसलिए भरा जाता है, हवा पूरी तरह से निकाल कर करके अक्रिय गैस इसलिए भरा जाता है कि टंगस्टन तंतु के उपचयन रोका जा सके। चौदह का ये हो गया। पंद्रह नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, जो विद्युत धारा और चुंबकत्व से जो भी लगभग सौ प्रश्न बने हैं फ्रेंड्स, तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न सब आप लोग को मैं प्रोवाइड करा दूँ, तो ये सब अभी से रिवीजन करते चलें और वेबसाइट पर भी ये सब डाल दे रहा हूँ फ्रेंड्स। तो जब जी चाहे फ्रेंड्स एग्जाम के पहले, तो मैं तो ऐसा ही बोलता हूँ कि आपको प्रत्येक दिन रिवीजन करते चलिएगा अभी से, तो अभी से याद हो जाएगा। इसको जब जी चाहे आपका इसका लिंक भी नीचे मैं दे देता हूँ और पता भी आप लोग का, तो वेबसाइट पर जा करके रिविजन करें। इसके पहले भी बहुत सारा मॉक टेस्ट का डाला हूँ, वो भी रिविजन अभी से करते रहें, ठीक है। तो पंद्रह नंबर सवाल आपका है कि ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है। जो ट्यूबलाइट जलता है तो उसका हंड्रेड परसेंट नहीं होता, फिर कितना प्रतिशत भाग है जो प्रकाश में परिवर्तित होता है। पंद्रह का करेक्ट आंसर होगा साठ से सत्तर प्रतिशत, ठीक है। कितना, सिक्सटी से सेवेंटी प्रतिशत ऊर्जा ही आपका प्रकाश में परिवर्तित होता है। तो ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है, तो ऑप्शन नंबर डी पंद्रह का करेक्ट आंसर होगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, वही मैथ है, घुमा फिरा के है। सौ वाट वाले एक विद्युत लैंप का एक दिन में दस घंटे प्रयोग होता है, एक दिन में लैंप द्वारा कितनी ऊर्जा कितनी यूनिट ऊर्जा उपयुक्त होगी। तो वही आपका डब्ल्यू बराबर करा निकालने के फ्रेंड्स, तो पी गुना टी हो जाएगा। पी कितना, पावर कितना आपका सौ है और ये कितना है दस है, गुना कर दिया और एक हज़ार से आपका भागा दे देगा तो यूनिट में आ जाएगा। तो कितना एक हज़ार ऊपर भी एक हज़ार नीचे भी, यानी कि डब्ल्यू बराबर कितना आया एक एक यूनिट हो जाएगा इसका। सोलह का राइट आंसर एक हो गया, ठीक है। याद रखिएगा एक किलो वाट घंटा, ठीक है, एक किलो वाट घंटा बराबर एक यूनिट होता है। इस तरह से बना लीजिएगा। तो सोलह का करेक्ट आंसर ये हो गया। फिर सवाल नंबर सत्रह को देखिए, उसी तरह से है एक विद्युत बल्ब जो सौ वाट का है, एक दिन में दस घंटे उपयोग में किया जाता है, तीस दिन में कितने यूनिट ऊर्जा व्यय होगी, तीस दिन में इसमें भी पूछ रहा है फ्रेंड्स। तो ये हो गया आपका डब्ल्यू बराबर, ये देखिए फार्मूला हमेशा याद रखिएगा फ्रेंड्स आपका पावर बराबर क्या बताए थे, डब्ल्यू बटा टी बताए थे। अब इसमें देखिए यूनिट में निकालना रहेगा तो डब्ल्यू बराबर हम निकालेंगे, क्योंकि पावर दिया हुआ है, समय दिया हुआ है, तो डब्ल्यू बराबर क्या होगा, पी गुना टी हो जाएगा। तो पी कितना आपका पावर दिया हुआ है, सौ दिया हुआ है, टी कितना है दस घंटे पर तीस दिन, यानी कि कितना हो गया तीन सौ घंटा हो गया। अब इसमें हम एक हज़ार से भाग दे देंगे तो क्या होगा, यूनिट में आ जाएगा जितना आएगा। तो तीन शून्य काट दीजिए, दो शून्य इधर काट दीजिए, एक शून्य, यानी दस, तीन दहे तीस, तीस यूनिट हो जाएगा, ठीक है। तो सत्रह नंबर सवाल का right answer option number C हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर सवाल को देखिए, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। तो तड़ित चालक किसे कहते हैं, तो मेरे ख्याल से करीब करीब सभी लोग जानते होंगे फ्रेंड्स। तड़ित चालक जो बिजली, आसमानी बिजली गिरती है उसके बचाव के लिए तड़ित चालक लगाया जाता है, ऊंचे ऊंचे इमारतें में लगाया जाता है फ्रेंड्स, बड़े बड़े मंदिर रहते हैं, जो बड़े बड़े बिल्डिंग होते हैं उसमें लगाए जाते हैं। तो इसका आविष्कार किसने किया था, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, ठीक है। अठारह का correct answer option number C होता है। तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। चलिए अगला है, तड़ित चालक बनाया जाता है। जी हाँ, तड़ित चालक जो देखे होंगे फ्रेंड्स आप लोग, मंदिर पर त्रिशूल जैसा बना होता है, वो किसके बनाए होते हैं, तो ये मुख्य रूप से तांबे का होते हैं, क्योंकि विद्युत का सुचालक बढ़िया होता है। क्या जब आसमानी बिजली गिरती है फ्रेंड्स तो तड़ित चालक ऊपर में रहता है, वो उसको अब अपना कैचअप कर लेती है, ठीक है, जिससे क्या है कि क्षति नहीं होती है जाल माल की। तो उन्नीस नंबर सवाल का correct answer option number C हो जाएगा, तांबे की। बीस नंबर सवाल को देखिए, कि जब दो जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक दूसरे के साथ क्रमवार जोड़ा जाता है तो वे जुड़े होते हैं कौन सा क्रम? ये सब सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। बीस का। तो देखिए, जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को एक दूसरे के साथ क्रमवार में जोड़ा जाता है तो वो श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं। बीस का correct answer option number A हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? धातु का विद्युत उत्पन्न के लिए पता है फ्रेंड्स आप लोग को यूरेनियम विखंडन कर कर करके टेम्परेचर क्या जाता है, फिर उससे आपका विद्युत हानि। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूरेनियम का किया जाता है, एल्युमिनियम, तांबा, लोहा सबका किया जाता है नहीं, विद्युत उत्पन्न करने के लिए यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। बाईस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, एम्पियर क्या मापने की इकाई है? ठीक है, एम्पियर से क्या मापा जाता है पता होगा आप लोग का। बाईस का गेस करें तो विद्युत धारा को मापी जाती है, बी करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर तेईस को देखिए, ये एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? देखिए दो तरह के उपग्रह होते हैं फ्रेंड्स, एक कृत्रिम हो गया, एक प्राकृतिक हो गया। तो कृत्रिम उपग्रह वही होगा फ्रेंड्स जिसे हम मानव बनाते हैं और उसको कक्षा ऑर्बिट में छोड़ते हैं, जो आपका चक्कर लगाते रहता है। ठीक है, जैसे पृथ्वी का अगर जो पूछे तो कृत्रिम उपग्रह तो बहुत सारा है, लेकिन प्राकृतिक ग्रह पूछे, उपग्रह पूछे तो चंद्रमा एक है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो कृत्रिम उपग्रह होता है जो मानव निर्मित करता है उसमें ऊर्जा का स्रोत क्या होता है, विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो तेईस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आपका सौर सेल होता है। ठीक है, उसी से आपको चलते रहता है। अगला सवाल है माइका क्या है? देखिए माइका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इसको अबरख कह सकते हैं। ठीक है, माइका मीन्स अबरख कह सकते हैं, अबरख मतलब समझ गए होंगे। तो अबरख जो होता है, माइका अंग्रेजी टर्म है, माइका मीन्स अबरख होता है। तो जो माइका होता है क्या उष्मा और विद्युत दोनों के कुचालक होता है, यही ना। तो चौबीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। देखिए इसका प्रयोग किया जाता है आपको स्त्री जो आयरन होता है ना उसमें किया जाता है। तो चौबीस का correct answer option number A हो गया। पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, पच्चीस नंबर सवाल है प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतया प्रयोग होने वाली वस्तु है। प्रतिदीप्ति नली में, तो पच्चीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पारा वाष्पन तथा आर्गन का प्रयोग प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक किया जाता है, पारा वाष्प तथा आर्गन। चलिए सवाल नंबर छब्बीस को देखें। सवाल नंबर छब्बीस को देखें फ्रेंड्स कि यदि किसी प्रारूपी पदार्थ के वैद्युत प्रतिरोध गिरकर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? कि यदि किसी प्रारूपी पदार्थ के वैद्युत प्रतिरोध गिरकर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? छब्बीस का उसे क्या कहते हैं? अतिचालक कहेंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर सत्ताईस को देखें कि विद्युत मरकरी लैंप में रहता है, क्या रहता है? जो विद्युत मरकरी लैंप रहता है उसमें क्या रहता है? तो सत्ताईस का correct answer option number A, कम दाब पर पारा रहता है। ठीक है, विद्युत मरकरी लैंप में कम दाब पर पारा रहता है, याद करिएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर अट्ठाईस को देखें कि किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है? ठीक है, जैसा कि मैं पहले बताया था फ्रेंड्स कि जो ये इसमें आपका जो क्वेश्चन शामिल किया गया है वो विद्युत धारा और चुंबकत्व से शामिल किया गया है। तो विद्युत धारा से बहुत सारे सवाल देखिए, अब चुंबकत्व से देख लेते हैं इंपॉर्टेंट सवाल।
अट्ठाईस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कि किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति जो सबसे अधिक होती है कहाँ होती है? तो दोनों किनारे पे होती है, ना कि मध्य में होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कहाँ पे होती है? दोनों किनारों पर आकर्षण शक्ति सबसे अधिक रहती है। याद रखिएगा चुम किसी भी चुंबक का आकर्षण शक्ति दोनों किनारे पर अधिक होती है। अगला है फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है? और चुंबक का जो आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है? किनारे पर सबसे अधिक होती है तो कम कहाँ? तो मध्य भाग में है जो कम होती है। ऑप्शन नंबर बी उनतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तीस को देखिए, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? तो गॉस होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकतीस नंबर सवाल को देखिए कि निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है? अनुचुंबकीय पदार्थ कौन है इसमें? इकतीस का correct answer option number C हो जाएगा, ऑक्सीजन है जो अनुचुंबकीय पदार्थ है। अगला सवाल को देखते हैं, मुक्त रूप से, समझ गए होंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन, इसका राइट आंसर होगा इकतीस का ऑक्सीजन। और बत्तीस नंबर सवाल है आपका कि मुक्त रूप से निल, निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? यानी मुक्त रूप से अगर स्वतंत्र रूप से जो आपका चुंबकीय सुई हो तो कौन सा दिशा में वो टिकती है? तो बत्तीस नंबर सवाल का हो जाएगा उत्तर और दक्षिण दिशा में। ठीक है, चलिए अगला सवाल को देखते हैं कि चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है? चुंबकीय कंपास की सुई है वो किस ओर इंगित करती है? तैंतीस का राइट आंसर होगा चुंबकीय उत्तर एवं दक्षिणी। ठीक है, चुंबकीय उत्तर व चुंबकीय दक्षिण को इंगित करता है कंपास की सुई। तैंतीस का correct answer option number C हो जाएगा। चौंतीस नंबर सवाल को देखें कि निम्न में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? विद्युत अचुंबकीय इसमें से कौन सा है? चौंतीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स तांबा है जो विद्युत अचुंबकीय है। बाकी निकिल, कोबाल्ट, क्रोमियम सब है जो आपका विद्युत चुंबकीय है, लेकिन जो तांबा है वो क्या है? विद्युत अचुंबकीय है। ये देखिए इंपॉर्टेंट सवाल याद रखिए, चौंतीस का डी करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल को देखिए पैंतीस नंबर सवाल, निम्न में से कौन प्रतिचुंबकीय है? गेस कीजिए, लोहा, बिस्मथ, निकेल या कोबाल्ट। प्रतिचुंबकीय इसमें से कौन होगा? पैंतीस का गेस करें आप लोग, कर लिए होंगे फ्रेंड्स। तो पैंतीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बिस्मथ है जो आपका प्रतिचुंबकीय है। छत्तीस नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है कि किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय किया जा सकता है। चलिए गेस कीजिए, कोई मान लीजिए चुंबकीय पदार्थ है उसको विचुंबकीय करने कैसे कर सकते हैं? हथौड़े से पीट कर कर सकते हैं, गर्म कर करके, या उपयुक्त दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो छत्तीस नंबर सवाल का right answer option number C है। किसी भी चुंबकीय पदार्थ का अगर उसका विचुंबकीय करना है तो उसको हथौड़े से पीट के भी कर सकते हैं, गर्म करके भी कर सकते हैं। अगला सवाल को देखिए सैंतीस नंबर, ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? जो चुंबक का ध्रुव होता है फ्रेंड्स, उसका ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? तो सैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या गेस करें? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नब्बे डिग्री होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर अड़तीस को देखें कि मुक्त रूप से लटकती चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है। ठीक है, यहाँ पर अक्ष है, कि जो मुक्त रूप से लटकती चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है। बहुत ही वीवीआई सवाल है फ्रेंड्स, गेस करिए इसका क्या होगा, 20 डिग्री, 16 डिग्री, 18 डिग्री, 15 डिग्री। एक मुक्त रूप से लटकीय चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कितना का कोण बनाता है, 38 का हो जाएगा आपका 18 डिग्री का, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। पुनः एक बार मैं पढ़ रहा हूँ, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि मुक्त रूप से लटकती चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है 18 डिग्री का। चलिए उनचालीस नंबर सवाल को देखते हैं कि वह क्रिया जिसके द्वारा धातु को अचुंबकीय बनाया जाता है क्या कहलाता है। अभी हमने देखे थे फ्रेंड्स, तो उसे क्या कहते हैं, वह क्रिया जिसके द्वारा धातु को अचुंबकीय बनाया जा सकता है तो उसको क्या कहते हैं, डी मैग्नेटाइजेशन कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। किसी भी धातु को जो अचुंबकीय बनाना है तो उस क्रिया को क्या कहेंगे, डीमैग्नेटाइजेशन कहते हैं। और कोई चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय करना है तो उसको पीट कर और गर्म करके, अभी मैंने हमने उन्हें देखा था फ्रेंड्स कि हथौड़े से पीट कर करके अचुंबकीय बनाना है तो और गर्म करके किया जाता है। अब कह रहा है कि वह क्रिया जिसके द्वारा धातु को अचुंबकीय बनाया जाता है उसको क्या कहते हैं, डीमैग्नेटाइजेशन कहते हैं, याद रखिएगा। चलिए सवाल नंबर 40 को देखते हैं फ्रेंड्स कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में कौन सी अंगुली वर्तमान की दिशा दिखाती है, वर्तमान की दिशा। तो 40 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बीच की अंगुली है जो आपका वर्तमान की दिशा दिखाती है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में कौन सी अंगुली वर्तमान की दिशा दिखाती है, तो बीच की अंगुली। अगला सवाल है उसी से संबंधित है फ्रेंड्स, याद रखिएगा कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम दिशा बताते हैं। फ्लेमिंग का जो बाएं हाथ का नियम है वो दिशा बताते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है इस, इस टाइप का सवाल हो सकता है पूछा जाए, पक्का पूछा जाए। तो इकतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, विद्युत चालक में बल की दिशा जब चालक चुंबकीय क्षेत्र में है, याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर इकतालीस का सी हो जाएगा। फ्लेमिंग के जो बाएं हाथ का नियम है दिशा बताता है क्या कि विद्युत चालक में बल की दिशा जब चालक चुंबकीय क्षेत्र में होता है, ना कि विद्युत क्षेत्र में होता है। इसमें देखिए विद्युत धारा का उस चालक में जो विद्युत नहीं, ये गलत हो जाएगा। विद्युत चालक में बल की दिशा जब चालक कहाँ होता है, चुंबकीय क्षेत्र में होता है। ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम दिशा बताता है, ठीक है। चलिए बयालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। पढ़ते चलता हूँ फ्रेंड्स, चेक कर लीजिएगा। किसी चुंबक के आप किसी चुंबक के आसपास चुंबकीय क्षेत्र होता है, सही है। विद्युत चुंबकीय प्रभाव की खोज का श्रेय ऑस्ट्रेड को जाता है, ये भी सही है। यदि कंपास सुई को चुंबक के निकट रखा जाए तो वह उत्तर दक्षिण दिशा में न रुककर किसी विशेष दिशा में स्थित हो, ये भी सही है। कह रहा कंपास सुई को चुंबक के निकट रखिएगा तो किसी विशेष दिशा में होगा। किसी विद्युत धारा के आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न है, एक गलत है। किसी भी विद्युत धारा के आसपास में देखिएगा चुंबकीय क्षेत्र वहां पर उत्पन्न होता है, तो यही आपका गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, अभी हमने बयालीस देख लिया। तैंतालीस नंबर सवाल कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का उपयोग निम्न में से किसके बनाने में उपयोग किया गया है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का। तो गेस करिए इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, तैंतालीस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जनित्र होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इस तरह से होगा, जनित्र होगा, इस तरह से होगा।
जनित्र होगा। तो जनित्र यानी कि आपका जो जनरेटर होता है, डायनमो होता है, तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत में ही कार्य करता है जनित्र, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चौवालीस नंबर सवाल को देखिए, कर रहा है डायनमो, ठीक है, विद्युत जनित्र, देखिए वही है डायनमो विद्युत जनित्र के कार्य करने का सिद्धांत है, तो किस पे करता है, वही क्वेश्चन को उलट दिया गया है, धारा के चुंबकीय प्रभाव पर करता है, किस पे काम करता है, गेस करिए कि विद्युत चुंबकीय प्रभाव पे करता है। तो चौवालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो डायनमो होता है वो क्या करता है, विद्युत चुंबकीय प्रभाव पे काम करता है, चौवालीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। डायनमो का खोज किसने किया था फ्रेंड्स, तो आप लोग को माइकल फैराडे ने किया था, याद रखिएगा। चलिए सवाल नंबर पैंतालीस को देखिए, विद्युत मोटर निम्न सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है। तो देखिए डायनमो तो माइकल फैराडे के, पैंतालीस का क्या होगा फ्रेंड्स, सॉरी एक मिनट, मैं क्या अभी बोला था आपका डायनमो, हाँ डायनमो का खोज किसने किया था, तो माइकल फैराडे ने किया था, ये बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर निम्न सिद्धांत के अनुसार करते हैं, किसके सिद्धांत पे, तो फैराडे के नियम के अनुसार से काम करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेगा, ठीक है। तो माइकल फैराडे वही हो गया फ्रेंड्स आपका, विद्युत मोटर निम्न सिद्धांत के अनुसार कार्य करते हैं, तो इसका भी राइट आंसर क्या होगा, फैराडे के नियम, यानी माइकल फैराडे भी कह सकते हैं उसको। अब आपका डायनमो का खोज किसने किया था, तो माइकल फैराडे किया था, याद रखिएगा। पैंतालीस का right answer option number A होगा। विद्युत मोटर अगर पूछे फ्रेंड्स कि विद्युत मोटर का फंक्शन क्या है, तो याद रखिएगा ये क्या करता है आपको, विद्युत मोटर है जो क्या करता है, तो ये विद्युत ऊर्जा को किसमें, आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसका जस्ट अपोजिट डायनमो करता है, यांत्रिक ऊर्जा को वो विद्युत ऊर्जा में करता है, ठीक है। चलिए छियालीस नंबर का सवाल है, ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है। चलिए जो ट्रांसफार्मर का क्रोड होता है किसका होता है, सॉफ्ट आयरन का बना होता है ना, नर्म लोहा का बना होता है। छियालीस का right answer option number A हो जाएगा। सैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, सैंतालीस नंबर सवाल आपका फ्रेंड्स की ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित है, ठीक है, किस पे आधारित है ट्रांसफार्मर का, तो ये हो जाएगा विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पे, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सैंतालीस का बी। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए कि लेंस का नियम क्या है, तो लेंस का नियम किसे दर्शाता है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत है ना, अड़तालीस का right answer option number C हो जाएगा। उनचास नंबर सवाल को देखें कि यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव क्या कहलाता है, ये भी सवाल पूछा जाता है। यदि चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो परिणामी ध्रुव कहलाता है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी उनचास का राइट आंसर है। इस वीडियो को लास्ट सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स आपका कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए, तो पचास का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स कैसा होना चाहिए, तो सी हो एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होना चाहिए, एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो विद्युत धारा और चुंबकत्व का में से सौ प्रश्न करीब बना है फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट, तो उसको मैं आप लोग को अपलोड कर दिया। अब इस दो एक चैप्टर और बच रहा है फ्रेंड्स आपका syllabus के अनुसार से, तो उससे मेरे ख्याल से सौ प्रश्न और निकलेंगे, तो सौ प्रश्न मैं आप लोग को करवा दूंगा। तो आपका बिहार पुलिस फायरमैन का जो फिजिक्स का syllabus दिया है फ्रेंड्स वो कवर हो जाएगा। उससे करीब करीब आपको लगता है कि हाँ चार पाँच सौ क्वेश्चन मैं करा दिया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो चार पाँच सौ क्वेश्चन पढ़ लें, उसमें से तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन पक्का आएगा। अगर उतना क्वेश्चन पढ़ के रहते हैं फ्रेंड्स तो कोई दूसरा वो क्वेश्चन ना पूछ करके दूसरा पूछता है तो उसको आप बना सकते हैं, ठीक है। तो एक बेस मैं अपना करते जा रहा हूँ फ्रेंड्स, आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिएगा।
लाइव क्लास आऊँगा दो चार दिन में फ्रेंड्स, बीच में तबीयत खराब हो गई थी, ठीक है, नेटवर्क का भी प्रॉब्लम था, अभी डेट भी अभी घोषित नहीं हुआ फ्रेंड्स, तो लाइव क्लास में आऊँगा, अभी वेबसाइट पर काम चालू है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।